हकिकत ये है कि दुनिया के इत्यास की थोड़ी बहुत भी जानकारी रखने वालों को पता है कि गुपता बंधु कौन है अगर नहीं पता है तो हम आपको उनके बारे में तफसील से बता देते हैं और इस तफसील से बताने की शुरुवात भी एक शादी से ही होती है साल था 2013 का महिन अप्रेल सुबा का वक्त था दक्षिन अफरिका की राजधानी प्रिटोरिया में एक एरबेस है वाटर लूफ एक तंभ हाई प्रोफाइल जब कोई विदेश्टी राष्ट्य अध्यक्ष दक्षिन अफरिका आता तो उनके विमान को यहीं उतारा जाता खूब सुरक्षा होती है यहाँ इसी एरबेस पर एक दिन एक एरबेस A3302 विमान उत्रा एक भारती एरलाइन्स कंपणी का प्लेन था यह इसके अंदर करीब 277 लोग थे सारे के सारे बहुत अमीर लग रहे थे एक से एक खूबसूरत कपड़े गहने पहने हुए यह सारे लोग एक शादी में शरीख होने आये थे चार दिनों का प्रोग्राम था सारे मेहमानों के रहने का इंतजाम किया गया था संसिटी लगजरी रिसॉर्ट में उन्हें वहां ले जाने के लिए SUV गाड़ियां खड़ी थी यहां तक कि मेहमानों के कारवा के आगे पुलिस की नीली बत्ती वाली गाड़ियां भी चल रही थी यह सारे मेहमान एक ऐसे परिवार के थे जो देश के राष्टपती को अपनी जेब में रखता था यह मेहमान उसी गुपता परिवार के थे जिनके इंतजामात आज आप औली की शादी में देख रहे हैं जी हां, ये गुपता बंधु रहने वाले पश्चिमी यूपी के सहरनपूर के हैं। इनके नाम है अजय गुपता, अतुल गुपता और राजेश और दोनी गुपता। ये लोग कारुबार के लिए 1994 में दक्षिन अफरिका गए। वहापर उनों ने सत्ता और अधिकारियों के साथ ऐसा गड़जोड कायम किया कि दक्षिन अफरिका का राश्टपती भी उनकी जेब में रहने लगा। इनके बारे में 2016 में ख़बर आई थी कि अतुल गुपता द असार ये हैं कि गुपताओं के पास इस से कहीं ज्यादा दौलत है। लेकिन साहरनपूर से दक्षिन अफरिका तक पहुँचने की गुपता बंधों की कहानी पूरी फिल्मे है। 1985 में मंझले बेटे अतुल गुपता को पढ़ने के लिए दिल्ली भेज दिया। पढ़ाई के बाद अतुल ने कुछ दिन तक दिल्ली के हयात होटेल में नौकरी की और यहीं से साथ अफरिका चले गए। अतुल ने कम्प्यूटर का कोर्स किया था। तो इस तरह सबसे पहले अतुल गुपता दक्षिन अफरिका पहुँचे। रंग भेद के दोर से उबर रहे दक्षिन अफरिका में व्यापार के लिए पार संभावनाए हैं। अतुल गुपता ने सबसे पहले अपना एक छोटा सा बिजनस यहां शुरू किया। बिजनस ने जैसे ही राफ्तार पकड़ी अतुल ने अपने दोनों भाईयों अजय और राजेश को भी दक्षिन अफरिका बुला लिया। अतुल के बड़े भाई अजय गुपता ने C.A. की डिग्री ली है जबकि राजेश ने इंजिनियरिंग की पढ़ाई की है। अजय गुपता जी के बार में मैं शुरू से मोहले में रहता हूँ, बच्चपन से ही जानता हूँ, आदमी बहुत वेलन गुड़ आदमी है, और कहना मैं बस मतलब इतनी जान पेचान तो है नी, मगर जहां भी सुना है, अच्छे ही सुना है अजय गुपता जी के लिए। दक्षिन अफरिका के व्यापार जगत में तीनों भाईयों का बड़ा नाम है, इनकी कई बड़ी कमपनिया है, जहांसबर्ग और केप टाउन में स्टैकड़ों एकड़ में फैला आलिशान विला है, मौजुदा दोर में गुपता बंधु के दक्षिन अफरिका में कम्प् लोक्त्रियर है पूर राश्पती जैकब जुमा को इन भाईयों की वज़ा से अपनी कुर्सी गवानी पड़ी, जुमा के कारिकाल में गुपता परिवार पर स्तरकार चलाने का आरोप लगा, आज भी इन भाईयों के खिलाफ घोटाले की न्याइकजा चल रही है, यही नह अफ्रिका की क्रिकेट टीम भारत दोरे पर आये थी, उस वक्त गुपता बंधु ने पूरी दक्षन अफ्रिका की टीम को सहारनपूर बुलवा लिया था